नमस्कार, मैं अंकित शर्मा और crictoday में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारतीय टीम के स्टार ऑलराउंडर Hardik Pandya की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। 2022 T20 world cup में मिली हार के बाद से ही भारतीय क्रिकेट टीम में बदलाव की लहर चल रही है। खासकर खेल के सबसे छोटे प्रारूप में दिग्गज खिलाड़ियों को निकालकर युवा खिलाड़ियों को मौका दिया जा रहा है। अब तक न्यूजीलैंड और श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी I series में युवा खिलाड़ियों से सजी टीम की कमान Hardik Pandya संभालते हुए नजर आए थे, जिसके बाद कयास लगाए जा रहे थे कि हार्दिक को ही टी ट्वेंटी I team का नियमित कप्तान बना दिया जाएगा। हालांकि इस बीच हेड कोच Rahul Dravid ने इस मामले पर एक चौंकाने वाला बयान देकर सनसनी मचा दी है। बता दें, इस साल भारत में ही वनडे वर्ल्ड कप का आयोजन किया जाएगा, जिसकी वजह से भारतीय टीम के दिग्गज खिलाड़ी 50 ओवर के खेल पर ज्यादा फोकस करने के चक्कर में टी ट्वेंटी I मुकाबले छोड़ रहे हैं। टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद भारत ने न्यूजीलैंड और श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी I मुकाबले खेले हैं, जिसमें Rohit sharma और Virat kohli को मौका नहीं दिया गया था। ऐसे में Hardik Pandya को 20 ओवर के खेल में कप्तानी करते हुए देखा गया था, जिसके बाद कयास लगाए जाने लगे थे कि उन्हें ही साल 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक कप्तानी सौंप दी जाएगी। लेकिन हेड कोच Rahul Dravid ने एक हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ा बयान देते हुए कहा है कि मुझे टीम इंडिया में स्प्लिट कप्तानी के बारे में कुछ नहीं पता है, इसका जवाब चयनकर्ता देंगे। अब Rahul Dravid के इस बयान से साफ तौर पर अंदाजा लगाया जा सकता है कि अभी फिलहाल Hardik Pandya को नियमित रूप से कप्तानी सौंपने पर विचार नहीं किया गया है, क्योंकि बतौर हेड कोच उन्हें इस मामले में जानकारी होना लाजमी था। यहां तक कि द्रविड़ ने इस बात को भी कबूल किया है कि वर्कलोड मैनेजमेंट के चलते Rohit sharma समेत कुछ सीनियर खिलाड़ियों को टी ट्वेंटी I format से रेस्ट दिया जा रहा है, जिसकी वजह से हार्दिक कप्तानी की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि अभी फिलहाल Hardik Pandya एक पार्ट टाइम कप्तान की भूमिका अदा कर रहे हैं। गौरतलब है कि आईपीएल 2022 का विजेता बनने के बाद से ही इस 29 वर्षीय खिलाड़ी को बतौर कप्तान देखा जा रहा है। उन्होंने अपनी कप्तानी में गुजरात टाइटन जैसी टीम को खिताब जितवा दिया था, जिसके जीतने की किसी ने भी उम्मीद नहीं की थी। वहीं इसके बाद पांड्या को जब टीम इंडिया का कप्तान बनाया गया तो भी उन्होंने अपना 100% दिया है। उन्होंने अब तक 8 मुकाबलों में भारत की कमान संभाली है, जिसमें से 6 मुकाबले जीते हैं। जाहिर तौर पर उनका रिकॉर्ड शानदार है, जो उन्हें ये जिम्मेदारी संभालने के लिए प्रबल दावेदार बनाता है। 27 जनवरी से न्यूजीलैंड के खिलाफ शुरू हो रही 3 मैचों की टी ट्वेंटी I series में भी Hardik Pandya ही टीम इंडिया का नेतृत्व करते हुए नजर आएंगे। वहीं अभी हाल ही में हुई वनडे सीरीज में भी Hardik Pandya को ही टीम इंडिया का वाइस कैप्टन भी बनाया गया था। दोस्तों, इस मामले को लेकर आप लोगों की क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। खबर पसंद आई तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। फिलहाल के लिए धन्यवाद।